आप लोगों ने सौरमंडल, ग्रह और उपग्रह के बारे में पढ़ा होगा और ये सब आप लोग भूगोल में पढ़ते हैं। तो पहले आप लोग देखते थे कि बृहस्पति के सबसे ज़्यादा उपग्रह हुआ करते थे, फिर आप देखेंगे कि शनि के सबसे ज़्यादा उपग्रह हो गए, फिर आप फिर से आप देखेंगे कि बृहस्पति के सबसे ज़्यादा उपग्रहों की संख्या हो चुकी है। तो आज हम लोग एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं और इनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। क्या किया जाता है? क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। और एक तस्वीर आप लोग देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर, और इसमें आप लोग देखेंगे कि देखिए ये सूर्य भगवान है आपके, फिर आप देखेंगे उसके बाद बुध का नंबर आता है, फिर आप देखते हैं कि आपके शुक्र आता है, फिर पृथ्वी आता है। एक क्रम में आप लोगों को देख रहे हैं घट सूर्य से दूर की स्थिति में, फिर मंगल आता है, फिर आप देखते हैं कि बृहस्पति आता है, फिर आप देखेंगे बृहस्पति के बाद शनि आता है, और शनि के बाद आप देखेंगे यूरेनस आता है, फिर नेपच्यून आता है। ठीक है, सबसे अगर हम लोग सूर्य भगवान के पास देखें तो सबसे पास में कौन सा ग्रह है? बुध ग्रह है। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। जिस पृथ्वी पर हम लोग रहते हैं ना, ये आप देखिए शुक्र की बात आती है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसमें। और पृथ्वी को देखिए, ये हमारी प्यारी पृथ्वी है इसमें, और इसमें आप देख रहे हैं ये हमारा प्यारा भारत भी आप लोगों को दिखाई दे रहा है एशिया में। ठीक है, तो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले विभिन्न ग्रहों, धूमकेतुओं, उल्काओं और अन्य आकाशीय पिंडों के समूह को हम लोग सौर मंडल कहते हैं। इसमें आपके ग्रह भी शामिल रहते हैं, धूमकेतु भी शामिल रहते हैं, उल्का पिंड भी शामिल रहते हैं और भी बहुत सारे अन्य आकाशीय पिंड भी रहते हैं। इन सबको मिलाकर सौर मंडल कहते हैं। सौर मंडल की पूरे ऊर्जा का स्रोत सूर्य भगवान है। इन उपग्रहों के पास अपनी ऊर्जा नहीं होती है कोई, ये चमकते हैं। ये ऊर्जा इन्हें कहां से मिलती है? सूर्य भगवान से मिलती है। इस सौर मंडल में आठ ग्रह आपको देखने को मिलते हैं: बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। अंग्रेजी में कहें तो अर्थ हो गया, jupiter हो गया, वीनस हो गया, मरकरी हो गया, सैटर्न सैटर्न हो गया, यूरेनस हो गया और नेपच्यून हो गया एंड मार्स हो गया। यानी सूर्य या किसी अन्य तारे के चारों ओर परिक्रमा करने वाले खगोल पिंडों को ग्रह कहते हैं हम लोग। क्या कहते हैं? ग्रह कहते हैं। और इन ग्रहों के भी उपग्रह होते हैं और जो अपने ग्रहों की परिक्रमा करते हैं। जैसे आप देखिए पृथ्वी का उपग्रह कौन है? चंद्रमा आप लोगों को देखने को मिलता है। और प्राकृतिक उपग्रह या चंद्रमा ऐसी खगोलीय वस्तु को कहा जाता है जो किसी ग्रह, क्षुद्र ग्रह या अन्य वस्तु के इर्द गिर्द परिक्रमा करते हैं। और आप लोगों ने देखा होगा कि कृत्रिम उपग्रह भी भेजे जाते हैं, प्राकृतिक उपग्रह भी हैं।
उदाहरण के तौर पर हमारी पृथ्वी का उपग्रह चंद्रमा है और इस तरह से एक ग्रह के कई उपग्रह भी होते हैं। अभी तक सबसे ज्यादा उपग्रह यानी चंद्रमा शनि ग्रह के थे, लेकिन अभी हाल ही में 12 नए प्राकृतिक उपग्रहों की खोज की गई है और इसके बाद बृहस्पति सबसे ज्यादा चंद्रमा वाला यानी कि उपग्रह वाला ग्रह बन चुका है। और जहां शनि के चक्कर लगाने वाले उपग्रहों की संख्या अगर आप लोग देखें तो अभी 83 है, तिरासी है। वहीं अगर हम लोग बृहस्पति की बात करें तो इसकी संख्या बानवे होगी। हो सकता है कि प्रीलिम्स में पूछ ले, वनडे एग्जाम में आपसे पूछ ले। वॉशिंगटन में कार्ने, कार्नेगी इंस्टीट्यूशन फॉर साइंस के खगोलविद स्कॉट शेफर्ड के मुताबिक बृहस्पति के 12 नए चंद्रमा यानी कि उपग्रह खोजे गए हैं और जिसके चलते बृहस्पति सबसे ज्यादा उपग्रहों वाला ग्रह बन चुका है। और बृहस्पति का चक्कर लगाने वाले इन 12 चंद्रमा में से 9 ऐसे हैं जो विपरीत दिशा में चक्कर लगाते हैं और अपनी कक्षा की दूरी तय करने में 550 दिन से अधिक का समय लगता है इन्हें। वहीं बचे हुए 3 बड़े चंद्रमा अपनी कक्षा की दूरी तय करने में 340 दिन का समय लेते हैं और इन चंद्रमाओं की खोज 2021-22 में हवाई तथा चिली में दूरबीनों का उपयोग करके की गई थी और उन्हें अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ के माइनर प्लेनेट सेंटर की, की सूची में जोड़ा गया। और एमपीसी अंतर्राष्ट्रीय खगोल संघ के अंतर्गत काम करने वाली एक संस्था है और जिसका काम वैश्विक केवल वैश्विक लेवल पर उपग्रह, क्षुद्रग्रह और धूमकेतु से संबंधित जानकारी एकत्रित करना होता है। उनकी कक्षाओं का अनुमान लगाकर इस सारी जानकारी को विकसित करना होता है। और बृहस्पति के बारे में और भी ज्यादा जानकारी लगाने के लिए भविष्य में और भी आप देखते हैं कि मिशन लॉन्च होने वाले हैं, जिनमें 2023 में आप देखें यूरोपीय स्पेस एजेंसी का अंतरिक्षयान और 2024 में बृहस्पति के चंद्रमा यूरोपा का पता लगाने के लिए नासा का यूरोपा क्लिपर मिशन आदि प्रमुख है। और देखिए नासा आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी है। जिस तरह से हमारी इसरो है ना, उसी तरह से नासा अमेरिका की है। और नासा को अगर आप लोग देखना चाहें तो इसका हेडक्वार्टर बॉक्सिंग वॉशिंगटन डीसी यूएसए में देखने को मिलेगा। इसकी स्थापना 29 जुलाई उन्नीस सौ अंठावन में हुई थी। वहीं अगर हम लोग इसरो की बात करें तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की बात हो रही है और आप देखेंगे इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। बेंगलोर कर्नाटक में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। यूरोप यूरोपा क्लिपर मिशन बृहस्पति के चंद्रमा यूरोपा के विस्तार की विस्तार से जानकारी इकट्ठित करेगा और जांच करेगा और इस बर्फीले चंद्रमा में जीवन के लिए उपयुक्त परिस्थितियां हो सकती हैं या नहीं, ये भी खोजेगा। और दरअसल यूरोपा में लोहे की कोर, एक चट्टानी आवरण और खारे पानी का एक महासागर होने की संभावना है। हालांकि पृथ्वी के विपरीत यूरोपा का महासागर संभवतः 10 से 15 मील की मोटाई वाली बर्फ के नीचे स्थित है और इसकी अनुमानित गहराई 40 से 100 मील यानी कि आप देखेंगे 60 से एक सौ, एक सौ पचास किलोमीटर है। अभी बृहस्पति के जो नए चंद्रमा की खोज हुई है ये यूरोपा क्लिपर मिशन की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण भी साबित हो सकते हैं।
और आपको बता दूं, बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपच्यून को जोवियन ग्रह कहा जाता है और इनके बड़े होने के कारण इन्हें जोवियन या जायंट क्या ग्रह कहा जाता है। ये सभी ग्रह, बड़े ग्रह सूर्य की काफी दूरी से परिक्रमा करते हैं। इनकी सतह ठोस ना होकर गैसीय है और साथ ही इनके कई उपग्रह भी हैं। इनके वायुमंडल हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन और अमोनिया हल्की गैसें भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। इन्हीं से इनका वायुमंडल बना हुआ है। तो इस तरह का कोई भी घटना घटती है तो उससे आप लोग जरूर पढ़ लिया करिएगा, ठीक है। और यही कहते हैं कि करंट को आप लोग भूगोल से जोड़ लेते हैं इस तरह से। चलिए, आपका कोई सवाल हो, सुझाव हो तो आप लोग नीचे बताइएगा, ठीक है।